हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। कैसे हो आप सभी? मुझे उम्मीद है कि आप सब एकदम बढ़िया होंगे। हिंदी की कल की क्लास में मैंने आपको लेखन अभ्यास के बारे में बताया था, जिससे मैंने आपको सुलेख, अनुलेख और श्रुतलेख की जानकारी दे दी थी। इसके साथ ही आपको वर्तनी पढ़ाई थी, वर्तनी संबंधी अशुद्धियाँ क्यों होती हैं, इनको किस प्रकार से हम दूर कर सकते हैं, ये सारी चीज़ मैं आपको बता चुकी हूँ। साथ साथ शुद्ध वर्तनी करा दी थी, जहाँ से आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन काफ़ी सारे बन सकते हैं। और इसके बाद कल आपको लास्ट टॉपिक जो कराया था वो था अभिव्यक्ति, जिसमें आपको बताया था कि किस प्रकार से कोई व्यक्ति अपनी बात दूसरों के सामने रखेगा, कौन-कौन से साधन हैं, ये सारी चीज़ें। आज मैं आपका हिंदी का जो नेक्स्ट टॉपिक है विराम चिन्ह, वो स्टार्ट कर रही हूँ। और हिंदी का ये आपका लास्ट टॉपिक है, इसके बाद आपका हिंदी का जो सिलेबस है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो आप सभी फटाफट से क्लास को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और लाइक भी कर दीजिए। चलिए आते हैं विराम चिन्ह पर। विराम का मतलब क्या होता है तो सभी जानते हैं, विराम का मतलब है रुकना। ठीक है, विराम का शाब्दिक अर्थ रहेगा रुकना या फिर ठहरना। जब कोई वक्ता बोल करके अपनी बात किसी के सामने प्रस्तुत करता है तो आपने देखा होगा वो कहीं ना कहीं कुछ समय के लिए कुछ स्थानों पर रुकता है। इस रुकावट से क्या होता है, जब वो अपनी बात बोल करके प्रस्तुत कर रहा है तो जब वो रुक रहा है तो उससे उसकी बात जो है वो क्या है, स्पष्ट लग रही है और प्रभावशाली लग रही है। जो भी व्यक्ति उस, उसकी बात को सुन रहा है उस पर क्या है, उसकी बात का प्रभाव पड़ रहा है। ये एकदम से नहीं कि पूरी लाइन बोले ही जा रहे हैं और सामने वाले को समझ में नहीं आ रहा। ठीक है, कहानियाँ भी सुनाते हैं तो हाव भाव के साथ सुनाते हैं, कहीं ना कहीं पर रुकना होता है बीच बीच में। तो जब हम बोल रहे होते हैं तो इस रुकावट को हम कैसे दर्शाते हैं, बीच में रुक करके। लेकिन यहीं पर हम लेखन कार्य कर रहे होंगे या कोई वक्ता लिख करके अपनी बात प्रस्तुत कर रहा होगा और उसको बताना होगा कि यहाँ पर इस रुकना है कुछ समय के लिए, तो वो कैसे प्रदर्शित करेगा? तो कहीं ना कहीं लेखन में उस चीज़ को दिखाने के लिए वहाँ पर कोई ना कोई मार्क या सिंबल या कोई चिन्ह ज़रूर लगाएगा। तो जब लेखन में वक्ता अपनी बात को प्रदर्शित करता है और कुछ समय के लिए रुकता है तो वहाँ उस रुकावट को दिखाने के लिए वो जिन चिन्हों का प्रयोग करता है वही चिन्ह कहलाते हैं विराम चिन्ह। इनका प्रयोग करने से होता क्या है, तो विराम चिन्हों का जब हम प्रयोग करते हैं लेखन कार्य में तो उससे क्या है, हमारी बात बहुत ही स्पष्ट लगती है और प्रभावशाली लगती है। कहीं ना कहीं जो भी व्यक्ति पढ़ रहा होगा उस चीज़ को, उस पर इफेक्ट पड़ेगा। क्लियर? तो विराम चिन्ह क्या रहेंगे कि वक्ता अपने विचारों को व्यक्त करते समय वाक्य में या फिर वाक्य के अंत में रुकता है। लिखने में इस ठहराव को दर्शाने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग करते हैं उनको कहते हैं विराम चिन्ह। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं कि विराम चिन्ह का उपयोग क्यों होता है, तो आप ये लिख सकते हैं, विराम चिन्ह का उपयोग हम बात को स्पष्ट और प्रभावशाली बनाने के लिए करते हैं। विराम चिन्ह कितने हैं, तो हिंदी में विराम चिन्हों की संख्या आपकी कामता प्रसाद के अनुसार जो है वो है बीस, ठीक है। कामता प्रसाद जो गुरु हैं उन्होंने विराम चिन्हों की संख्या बताई है बीस, ठीक है। लेकिन हम कुछ महत्वपूर्ण जो विराम चिन्ह है जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं उनको ही देखते हैं। 2019 में पूछे भी गए थे, आपसे बोला था कि किन्हीं चार विराम चिन्हों के बारे में वर्णन करें, तो वहाँ आप कोई से भी चार विराम चिन्ह ले सकते हैं। सबसे पहला है आपका पूर्ण विराम, जो आपका कुछ इस तरीके से लगने वाला है, ठीक है। इसके बाद आता है अल्प विराम। अल्प विराम का मतलब एक सिंगल कॉमा। अर्ध विराम, अर्ध विराम का मतलब है ऊपर बिंदी नीचे कॉमा। उपविराम या अपूर्ण विराम, जैसे विसर्ग लगती है ये वैसे लगता है उपविराम। इसके बाद प्रश्नवाचक चिन्ह, जिसका प्रयोग हम प्रश्न पूछते समय करते हैं, क्वेश्चन मार्क बोलते हैं इसको। विस्मयादि बोधक चिन्ह, जो आपका एक जैसे पूर्ण विराम खींचते हैं वैसे एक आपको लाइन खींचनी है और नीचे एक बिंदी लगा देनी है। योजक चिन्ह और निदेशक चिन्ह दोनों सेम है, बस अंतर इतना है कि योजक चिन्ह छोटा होता है और निदेशक चिन्ह आपका बड़ा होता है। इसको हम डैश भी बोलते हैं, किसको, निदेशक चिन्ह को। इसके बाद आते हैं अवतरण या उद्धरण चिन्ह, जिसमें आपका कोई ना कोई कोटेशन आपको जब लिखना होता है या किसी की कही गई बात को जैसे कि तैसा लिखना होता है, वहाँ पर हम उद्धरण चिन्ह का प्रयोग करते हैं। इसको बोलते हैं इन्वर्टेड कॉमा। दो प्रकार से होता है, सिंगल इन्वर्टेड कॉमा और डबल इन्वर्टेड कॉमा, ठीक है। दोनों का प्रयोग अलग-अलग जगह करते हैं। इसके बाद है विवरण चिन्ह। विवरण चिन्ह में क्या है, दो बिंदी लगानी है आपको विसर्ग की तरह और एक डैश का साइन खींच देना। ये विवरण एक्सप्लेनेशन जब करना होता है, हेडिंग वगैरह डालते हैं तो वहाँ पर हम इसका यूज़ करते हैं। इसके बाद है लाघव चिन्ह। लाघव चिन्ह का मतलब है आप जैसे जो ज़ीरो बनाते हैं ना, वैसे ही छोटी सी बिंदी बना देनी है। इसका प्रयोग हम करते हैं जब कोई बड़ा शब्द है उसको शॉर्ट में लिखना हो, जैसे उत्तर प्रदेश को लिखना हो तो इस प्रकार से लिख देते हैं, ये लाघव चिन्ह का प्रयोग करते हैं। इसके बाद है लोप या हंसपद चिन्ह। जब हमसे कोई त्रुटि हो जाती है तो हम कुछ इस प्रकार से चिन्ह लगाते हैं ना, यही है आपका लोप या हंसपद चिन्ह, ठीक है। क्या बोलेंगे इसको, लोप या फिर हंसपद चिन्ह। इसके बाद है कोष्ठक। कोष्ठक आपके छोटा कोष्ठक, मझला कोष्ठक और बड़ा कोष्ठक, जिसमें सबसे ज़्यादा हिंदी में जो हम प्रयोग करते हैं वो करते हैं छोटे कोष्ठक का। इसके बाद आता है आपका समता सूचक चिन्ह। समता सूचक चिन्ह होता है इक्वल का निशान, जिसका प्रयोग हम संधि वगैरह में करते हैं, ठीक है, बराबर का चिन्ह। और लास्ट है आपका इतिश्री। इतिश्री का प्रयोग हम तब करते हैं जब कोई आपकी पुस्तक या कुछ भी लिखा जा रहा है तो वो जब समाप्त होता है लास्ट में, तब हम प्रयोग करते हैं इतिश्री चिन्ह का। तो अभी हम इन सभी के प्रयोग देख लेंगे। ये सभी चिन्ह आपको लगाने समझ में आ गए होंगे। चलिए अब हम आते हैं विराम चिन्हों के उपयोग पर।
जिसमें सबसे पहला हमारा विराम चिन्ह रहने वाला है, रहने वाला है पूर्ण विराम चिन्ह, ठीक है। ये देखो क्वेश्चन आपका दो तीन बार एग्जाम में पूछा गया था, सत्रह में, उन्नीस में और दो हज़ार बीस में आया हुआ है। पूर्ण विराम क्या है? तो पूर्ण विराम का अर्थ होता है भली भांति ठहरना। पूर्ण मीन्स पूरा, विराम मीन्स रुकना, यानी कि पूरी तरीके से विराम लेना ही कहलाता है पूर्ण विराम। इसका प्रयोग हम कब करते हैं? तो इसका प्रयोग हम करते हैं वाक्य समाप्ति पर। जब हम बात कह रहे हैं, जो भी वाक्य बोल रहे हैं, जब वो समाप्त हो जाता है तो वहाँ पर हम करते हैं पूर्ण विराम चिन्ह का प्रयोग। जैसे कि राम सेब खाता है, पूर्ण विराम लग गया। सीता व गीता प्रतिदिन स्नान करती हैं, पूर्ण विराम यहाँ पर लग गया। कोई भी सेंटेंस आप बना सकते हैं, वहाँ पूर्ण विराम लगेगा। ऐसे ए, किसी का कोटेशन है, बोल रहे हैं, जैसे सुभाष चंद्र बोस ने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, तो इसके बाद भी आप क्या लगाएंगे? पूर्ण विराम। आज़ादी दूंगा के बाद क्या लगेगा? पूर्ण विराम लगेगा। क्लियर है? जब बात हमारी पूरी तरीके से समाप्त हो जाती है तो वहाँ पर पूर्ण विराम का प्रयोग करते हैं। इसके बाद आते हैं अल्प विराम चिन्ह पर। अल्प विराम का मतलब है, अल्प मीन्स क्या होता है? कम, और विराम मीन्स क्या होता है? रुकना या फिर ठहरना। यानी कि जब वाक्य में कम रुकना होगा तो वहाँ पर इसका प्रयोग होगा। अल्प विराम का अर्थ होता है कम ठहरना। वाक्य में जहाँ पर कम ठहरना होगा, कम रुकना होगा, वहाँ पर हम अल्प विराम का प्रयोग करते हैं। तो ये कंडीशन कहाँ कहाँ देखने को मिलती हैं? सबसे पहले मिलेगी शब्दों को अलग करने के लिए, यानी कि जब आप कोई वाक्य बोल रहे हैं वहाँ पर कई सारे शब्द आ रहे हैं तो उन शब्दों को अलग-अलग करने के लिए हम इसका प्रयोग करेंगे। जैसे कि आप बोल सकते हैं मैं बाजार गया, मैंने बाजार से पेन, पेंसिल, रबर, कटर ये सारी चीज़ें खरीदी। तो पेन, पेंसिल, रबर, कटर इनके बीच में आप क्या लगाएंगे? अल्प विराम चिन्ह लगाएंगे, ठीक है, उन सभी को अलग-अलग करने के लिए। एग्जाम्पल यहाँ पर देखिएगा, सुनीता ने आम, सेब, संतरा व केले खरीदे। तो आम, सेब और संतरा को पृथक करने के लिए बीच में क्या लगा हुआ है? कॉमा लगा हुआ है। यही कॉमा जो है वो क्या कहलाता है आपका? अम, अल्प विराम चिन्ह। क्लियर? इसके बाद अगला सेंटेंस था मीरा, नेहा, सुरभि और राधा बाजार जा रही हैं। मीरा, नेहा और सुरभि, इनको अलग करने के लिए क्या लगाया है यहाँ पर? अल्प विराम लगाया है। पहली कंडीशन आपको समझ में आ गई होगी कि कहाँ पर प्रयोग करेंगे, तो शब्दों को पृथक करने में करेंगे। दूसरा है संबोधन के बाद। संबोधन के बाद वैसे तो आपका जैसे आपने बोला कि राम या हे राम, तो वहाँ पर तो विस्मयादिबोधक चिन्ह का प्रयोग होगा। जब ऐसे कुछ क्वेश्चन होते हैं, क्या तुम वहाँ जाओगे, तो वहाँ पर उत्तर देगा हाँ मैं वहाँ जाऊँगा, तो हाँ के बाद क्या लगेगा? कॉमा। ठीक है, क्या तुमने खाना खाया? नहीं मैंने खाना नहीं खाया, तो इस नहीं के बाद क्या लगता है?
कॉमा यानी कि अल्प विराम चिन्ह। तो यहाँ पर आप देखिएगा इस प्रकार से इसका प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट प्रयोग कहाँ पर होगा? अंकों को लिखते समय जब one two three four five six लिखते हैं तो उनको पृथक करने के लिए बीच बीच में क्या लगाते हैं? कॉमा लगाते हैं। ठीक है, उद्धरण चिन्ह से पहले, उद्धरण चिन्ह होता है आपका इन्वर्टेड कॉमा, और इन्वर्टेड कॉमा से जस्ट पहले आपका क्या लगता है? कॉमा। जैसे कि यहाँ सेंटेंस देखिएगा, माँ ने कहा तुम घर जाओ, तो यहाँ पर ये क्या है आपका? अल्प विराम है। ठीक है, कॉमा है। ये जो आपको लगे हुए ये दिख रहे हैं ये क्या है? ये उद्धरण चिन्ह है, इसको भी आगे हम पढ़ेंगे। और ये वाला आपका क्या था? ये था पूर्ण विराम। क्लियर है? चलिएगा आगे आते हैं अर्धविराम पर। अर्धविराम का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? तो ये उन्नीस और सत्रह दो बार क्वेश्चन आया हुआ है। जब वाक्य में आपको अल्प विराम से अधिक और पूर्ण विराम से कम समय के लिए रुकना पड़ता है तो वहाँ पर हम अर्ध विराम चिन्ह का प्रयोग करते हैं। सामान्यतः इसका प्रयोग किया जाता है दो उपवाक्यों को जोड़ने के लिए। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे, पहला उपवाक्य है अब खूब परिश्रम करो और दूसरा है परीक्षा निकट है। तो इन दोनों को जोड़ने के लिए या तो यहाँ पर हम कोई ना कोई आपका समुच्चय बोधक अव्यय वगैरह का प्रयोग करें, नहीं तो हम क्या करेंगे, इसका प्रयोग करेंगे किसका, अर्धविराम का। एक कॉमा ऊपर बिंदी और नीचे एक कॉमा। ठीक है, अब खूब परिश्रम करो परीक्षा निकट है, तो ये जो आपका चिन्ह लगा हुआ है ये क्या है, अर्ध विराम है। ठीक है, अगर आपके और भी कई सारे उपवाक्य हैं तो उन सबको जोड़ने के लिए हम इसी का प्रयोग करेंगे। अगर दो तीन उपवाक्य दिए गए हैं एक सेंटेंस में तो वहाँ पर उसको भी जोड़ने के लिए हम इसी का प्रयोग करेंगे। ठीक है, जब शब्दों को आपको दिखाना हो, दो शब्दों को वहाँ पर ज्वाइंट करना हो, जैसे यहाँ पर था, यहाँ पर शब्द थे तब हमने क्या लगाया था, कॉमा लगाया था। ध्यान देना, यहाँ शब्द थे कॉमा लगा था, यहाँ वाक्य होंगे, उपवाक्य होंगे, तब कौन सा लगाएंगे, अर्ध विराम चिन्ह लगाएंगे। इसके बाद आइएगा प्रश्नवाचक चिन्ह पर कि प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग कब करते हैं और कहाँ करते हैं। तो प्रश्नवाचक चिन्ह क्या है, प्रश्न पूछे जाने की स्थिति में प्रयोग किया जाएगा। तो जिन वाक्यों में कोई प्रश्न पूछा जाता है उनके अंत में हम प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। जैसे कि वे कहाँ जा रहे हैं, क्वेश्चन मार्क, तुम क्या करते हो, क्वेश्चन मार्क, क्या तुमने खाना खाया, क्या लगेगा, क्वेश्चन मार्क, तुम कब आ रहे हो, क्या लगेगा, क्वेश्चन मार्क। तो जहाँ क्वेश्चन पूछा जा रहा होगा वहाँ पर क्या लगी लगता है, क्वेश्चन मार्क लगता है, यानी कि प्रश्नवाचक चिन्ह लगता है। और कैसे लगाते हैं, कुछ इस प्रकार से। आगे आइएगा, नेक्स्ट है आपका विस्मयादि बोधक चिन्ह। विस्मयादि बोधक चिन्ह भी इंपॉर्टेंट है आपका। ये जो चार ऊपर के पांच आपने देखे हैं ना, ये सभी इंपॉर्टेंट हैं आपके, पांचों इंपॉर्टेंट है। और ऐसा नहीं कि इसी सेमेस्टर में आएंगे या अगले भी आपके सेकेंड थर्ड फोर्थ सेमेस्टर में भी पूछ लिए जाते हैं। तो विस्मयादि बोधक चिन्ह क्या होता है कि जब पहले तो इसको लगाते कैसे हैं, तो आपका एक लाइन और नीचे बिंदी, ठीक है, ये विस्मयादि बोधक चिन्ह है।
जब वाक्य में हर्ष, शोक, भय, चिंता, आश्चर्य इन भावों को प्रकट करना हो तब हम विस्मयादिबोधक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। ठीक है, साथ साथ जब किसी के कल्याण के लिए प्रार्थना करनी हो तो वहाँ भी हम इसी का प्रयोग करेंगे। जैसे हे ईश्वर सभी का कल्याण करो, तो ये सभी यहाँ पर भी किसका, इसी का प्रयोग होगा। ठीक है, हे प्रभु सभी की रक्षा करो, तो हे प्रभु के बाद क्या लगेगा, विस्मयादिबोधक चिन्ह लगेगा। जब हमें किस कोई प्रेयर करनी हो, कोई इच्छा जाहिर करनी हो ईश्वर के साथ या किसी बड़े के साथ, तो वहाँ पर हम इसी का प्रयोग करेंगे। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल देखो, वह कितना सुंदर दृश्य है, एकदम आश्चर्य वाला यहाँ पर भाव आ रहा है, तो वह के बाद क्या लगेगा, विस्मयादिबोधक चिन्ह, और यहाँ पर आपका पूर्ण विराम लगा हुआ है। ठीक है, ये क्या है, ये है पूर्ण विराम और ये क्या है, विस्मयादिबोधक चिन्ह। ठीक है, अपने से बड़ों के को आदर के साथ संबोधित करने के लिए और ईश्वर से या किसी बड़े से कामना इच्छा करने के लिए भी हम इसी का प्रयोग करते हैं। जैसे हे ईश्वर सभी का कल्याण करो, तो हे ईश्वर के बाद लग जाएगा। हे भगवान सभी की रक्षा करो, ठीक है, हे भगवान सहायता करो। तो ऐसे जब स्थिति रहेंगी तो वहाँ भी क्या रहेगा, विस्मयादिबोधक चिन्ह का प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट आते हैं अवतरण या उद्धरण चिन्ह क्या होता है। इसको इन्वर्टेड कॉमा बोलते हैं, सिंगल भी होता है और डबल भी होता है। इसका प्रयोग हम तब करते हैं जब किसी शब्द की विशिष्टता या विलगता को सूचित करना हो कि जो भी शब्द है ये थोड़ा सा क्या है, इस विशिष्ट है, ठीक है, थोड़ा स्पेशल शब्द है जो भी यहाँ लिखा जा रहा है, तब वहाँ पर उसको हाईलाइट करने के लिए आप बोल सकते हैं। देखो हाईलाइटर का यूज़ करते हैं, यहाँ पर आप ये समझो कि उस वर्ड को दिखाने के लिए, हाईलाइट करने के लिए हम उसको दो कॉमा के बीच में रख देते हैं। ठीक है, उसको इन्वर्टेड कॉमा बोला जाता है। तो किसी शब्द की विशिष्टता या विलगता को सूचित करने के लिए या किसी की कही हुई बात को ज्यों का त्यों प्रकट करने के लिए, उसी की तरह प्रकट करने के लिए हम उद्धरण चिन्ह का प्रयोग करते हैं। इकहरा उद्धरण चिन्ह होता है और एक होता है दोहरा उद्धरण चिन्ह। इकहरा उद्धरण चिन्ह का प्रयोग हम करते हैं जब किसी पुस्तक का नाम, किसी लेखक का नाम या किसी शीर्षक का नाम लिखना हो या कवियों के उपनाम प्रदर्शित करने हो, तो वहाँ पर हम करते हैं इकहरे उद्धरण चिन्ह का प्रयोग। जैसे कि आंसू कृति के रचनाकार जयशंकर प्रसाद हैं, तो आंसू कृति को देखिए सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में लिखा हुआ है और जयशंकर प्रसाद को भी क्या लिखा हुआ है, इन्वर्टेड कॉमा में। ठीक है, तो इस प्रकार से इनको क्या कैसे लिखेंगे, इन्वर्टेड कॉमा में। ऐसे ही आप लिख सकते हैं कि सुमित्रा नंदन पंत को प्रकृति का सुकुमार कवि कहा जाता है। तो आप प्रकृति का सुकुमार कवि किसमें उसमें लिखेंगे, इन्वर्ट सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में, और सुमित्रा नंदन पंत को भी किसमें लिखेंगे? सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में। जब हमें किसी का उपनाम दिखाना हो या फिर किसी पुस्तक का नाम स्पष्ट करना हो, किसी लेखक का नाम स्पष्ट करना हो, तो वहाँ पर हम इसी उसको लगाते हैं। इसके बाद आता है आपका डबल इन्वर्टेड कॉमा। तो इसका प्रयोग हम कब करेंगे? जब किसी विद्वान या पुस्तक के अवतरण को ज्यों का त्यों बताना हो, यानी कि किसी ने कोई बात कही है उसको ज्यों का त्यों प्रकट करना हो। किसी व्यक्ति ने कोई वाक्य बोला, ठीक है, कोई उसने नारा दिया, उसको ज्यों का त्यों बताना होगा, तब हम परे, कर, करेंगे किसका प्रयोग? दोहरे उद्धरण चिन्ह का प्रयोग करेंगे, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ पर सबसे पहले लिखा हुआ है स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। किसने कहा था? तिलक ने कहा था। तो तिलक के द्वारा कही गई बात को हमने किसमें लिखा है? डबल इन्वर्टेड कॉमा में। ऐसे ही यहाँ पर एक एग्जाम्पल आपका ऊपर आया था, माँ ने कहा है तुम घर जाओ, तो यहाँ पर ये कौन सा चिन्ह लगा था? यहाँ पर चिन्ह लगा था डबल इन्वर्टेड कॉमा, ठीक है। माँ की बात को ज्यों का त्यों प्रदर्शित करना होगा तो क्या कर दिया? इन्वर्टेड कॉमा में लिख दिया। ऐसा नहीं कि माँ की बात किसी की, किसी के भी द्वारा कोई भी बात कही गई है वो ऐसे ही लिखी जाएगी। आपने इंग्लिश में कभी ना कभी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच पढ़े होंगे, तो आपने वहाँ पर देखा होगा डायरेक्ट स्पीच और इनडायरेक्ट स्पीच में आपने इन्वर्टेड कॉमा को लगे हुए वहाँ पर नोटिस किया होगा। तो उनके द्वारा कही गई बात को जैसा का तैसा दिखाना हो तब हम ऐसे प्रयोग करेंगे, ठीक है। आगे आते हैं, नेक्स्ट है आपका निदेशक चिन्ह, जिसको हम बोलते हैं डैश। क्या बोलते हैं? डैश। इसका यूज़ क्या करते हैं? तो सबसे पहले तो इसको देखिएगा कि यह चिन्ह योजक चिन्ह से बड़ा होता है। योजक छोटा होता है, निदेशक थोड़ा बड़ा होता है। इसका प्रयोग हम किसी अवतरण को बताने के लिए लेखक के नाम से पूर्व करते हैं या फिर उदाहरण देने के समय करेंगे। जैसे आपने देखा था, यहाँ मैंने बोला था स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, तो यहाँ आपको तीन चिन्ह लगे हुए दिख रहे होंगे। पहला आपको एक इन्वर्टेड कॉमा दिखा, उसके बाद पूर्ण विराम दिखा और एक ये साइन दिख रहा है ना, ये क्या है? ये डैश का साइन है, निदेशक चिन्ह है। कभी हम जैसे कोई परिभाषा लिख रहे हैं तो वहाँ पर उदाहरण दिया, तुम जैसे कि आगे ये वाला चिन्ह लगाते हैं ना, ये चिन्ह क्या है? निदेशक चिन्ह है। तो इस प्रकार से इसका प्रयोग करते हैं। जैसे आपका यहाँ पर है आराम हराम है, नेहरू जी का वाक्य, तो यहाँ पर ये जो लगा हुआ है ये क्या है? उद्धरण चिन्ह है या फिर अवतरण चिन्ह है, इन्वर्टेड कॉमा है। ये था आपका पूर्ण विराम। और नेहरू से पहले जो लगा हुआ है ये वाला क्या है? ये वाला है हमारा निदेशक चिन्ह यानी कि डैश का साइन। क्लियर है? ऐसे ही देखो यहाँ पर जैसे जैसे कि आगे जो चिन्ह लगा है ये क्या है? निदेशक चिन्ह।
क्लियर? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है योजक चिन्ह। योजक चिन्ह का प्रयोग कहाँ करेंगे? तो इसका प्रयोग संयुक्त शब्दों के को जोड़ने के लिए या फिर समास युक्त शब्दों में किया जाता है, ठीक है। जब दो शब्दों को हमें ज्वाइंट करना हो या वो विपरीतार्थक हो तो वहाँ पर हम इसका प्रयोग कर देते हैं। पहला है जब दो विपरीत अर्थ देने वाले शब्द हो तो उनके बीच में, जैसे दिन रात, ऊपर नीचे, पाप पुण्य, गर्म ठंडा, ठीक है, ऐसे अगर होंगे तो वहाँ पर हम किसका प्रयोग करेंगे? योजक चिन्ह का। ऐसे ही दो शब्द में अगर एक सार्थक है दूसरा निरर्थक है तब भी हम प्रयोग करते हैं, जैसे खाना वाना, पानी वानी, ठीक है। तो यहाँ पर बीच में कौन सा लगेगा? योजक चिन्ह लगेगा। आना जाना वहाँ भी हम कर देंगे। यहाँ पर खैर दोनों ही क्या हैं आपके, तो ये तो यहाँ विपरीतार्थक में पहुँच जाएगा। पर ये ध्यान रखिएगा कि प्रयोग करते कहाँ पर है, ठीक है। एक तो आपका शब्द क्या है, अर्थ देने वाला होगा, और एक अर्थहीन शब्द होगा, जैसे रोटी वोटी, तो वहाँ पर भी हम क्या करेंगे, योजक का प्रयोग करेंगे। और जब एक ही संज्ञा दो बार आ रही होगी यानी कि रिपीट हो रही होगी, वहाँ पर भी हम इसका प्रयोग करते हैं। जैसे घर घर, गली गली, तो घर घर का मतलब क्या है, हर एक घर, तो घर घर दो बार रिपीट हुआ है तो यहाँ पर घर घर के बीच में क्या लगाएंगे, और ये वाला। ऐसे बार बार आपने देखा होगा, बार बार जब लिखा जाता है तो यहाँ भी क्या लगाते हैं हम, योजक चिन्ह लगाते हैं। इसके बाद आइएगा नेक्स्ट है आपका लाघव चिन्ह। लाघव चिन्ह जो है इसको संक्षेपक चिन्ह भी कहते हैं और इसको कुछ इस प्रकार से लगाते हैं, ऐसे छोटी सी गोल सी बिंदी। संक्षेपक इसलिए कहते हैं क्योंकि ये एक बड़े से जो आपका शब्द है उसको शॉर्ट फॉर्म में कर देते हैं कन्वर्ट, ठीक है। तो किसी शब्द को संक्षेप में लिखने के लिए उस शब्द का पहला अक्षर लिखकर शून्य का चिन्ह लगा देते हैं, यही चिन्ह कहलाता है लाघव चिन्ह। जैसे उत्तर प्रदेश, तो आपने देखा ओ बनाया, बिंदी लगा दी, प्रा बनाया और ये चिन्ह लगा दिया, यही चिन्ह क्या है, लाघव चिन्ह है। डॉक्टर को शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे तो क्या प्रयोग करेंगे, लाघव चिन्ह का। मध्य प्रदेश शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे तो किसका प्रयोग कर दिया, लाघव चिन्ह का। माँ बनाया और प्रा बनाया, उसके बाद बिंदी लगा दी, ठीक है। ऐसे D L Ed, D L Ed लिखते हो ना तो डी बनाएंगे ऐसे करके, उसके आगे ये पॉइंट, फिर एल और फिर एड, ये क्या है, शॉर्ट फॉर्म है। इसके बाद आगे आइएगा, नेक्स्ट है आपका हंस पद चिन्ह। हंस पद चिन्ह या इसको बोलते हैं त्रुटिपूरक, लिखा हुआ है नीचे, चलिए पढ़ते हैं। हंस पद का प्रयोग कब करते हैं, तो वाक्य रचना करते समय जब कोई शब्द या कोई वाक्य छूट जाता है तो उस छूटे हुए स्थान पर लिखने के लिए हम इस चिन्ह को लगा करके वह शब्द या जो वाक्य छूटा हुआ है, जो भी पॉइंट, उसको वहाँ पर नोट कर देते हैं। इसको हम त्रुटिपूरक चिन्ह भी कहते हैं, क्योंकि जो भी त्रुटि हुई है ना हमसे, हम भूल गए लिखना, तो हम इस चिन्ह को लगाएंगे और वहाँ पर लिख देंगे। ये चिन्ह आपका इस प्रकार से लिखता है। जैसे यहाँ पर देखिएगा एग्जाम्पल में, राम प्रतिदिन विद्यालय जाता है, तो यहाँ पर राम विद्यालय जाता है लिखा था, भूल गए थे प्रतिदिन लिखना, तो सबसे पहले ये चिन्ह लगाया और ऊपर क्या लिख दिया, प्रतिदिन।
तो इस प्रकार से इस चिन्ह का हम प्रयोग करते हैं। सेम अगला देखिए, श्री रामचरितमानस के लेखक श्री तुलसीदास है। तो लेखक लिखना भूल गए थे तो क्या किया यहाँ पर, जहाँ पर लिखना भूले वहाँ पर ये चिन्ह लगाया और उसके ऊपर हमने क्या लिख दिया, लेखक। ये चिन्ह क्या बता रहा है कि ऊपर जो चीज़ है वो लिखी हुई है इसकी। इसके बाद आइएगा कोष्टक। कोष्टक का प्रयोग कब करते हैं? तो किसी वस्तु या किसी व्यक्ति या किसी स्थान के अन्य नाम को स्पष्ट करने के लिए, या कोई कठिन शब्द आ गया है, कोई आप कहानी लिख रहे हैं या आपने कुछ भी आ, किसी प्रश्न का उत्तर लिखा, वहाँ पर कोई कठिन शब्द आ गया है, तो उसका एक्सप्लेनेशन करने के लिए, स्पष्टीकरण देने के लिए हम कोष्टक का प्रयोग करते हैं। ठीक है, कोई भी आपने कोई सेंटेंस लिखा, वहाँ पर कोई कठिन शब्द आया या आपको अर्थात करके उसका मीनिंग बताना है, उसके बारे में थोड़ी और जानकारी देनी है, थोड़ा और स्पष्ट करना है, तो वहाँ पर हम कोष्टक लगा के उसके अंदर उस चीज़ को लिख देंगे। तो ये आपका कोष्टक का प्रयोग इस प्रकार से होता है हिंदी में। ठीक है, जैसे यहाँ उदाहरण देखिएगा, तुलसीदास जी ने अनेक महान ग्रंथों की रचना की और उन महान ग्रंथों का नाम हमने क्या किया, ब्रैकेट में लिख दिया, यहाँ से स्टार्ट किया और यहाँ पर लिख खत्म हो गया। उसमें क्या क्या लिखा है, रामचरितमानस, गीतावली, दोहावली आदि। तो जो महान ग्रंथ थे इनको क्या किया, स्पष्ट कर दिया ब्रैकेट में। तो इस तरीके से जो कोष्ठक है वो उसका प्रयोग करते हैं। उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा। यहीं पर आपका जो आ, हिंदी का सिलेबस है वो कंप्लीट होता है। ठीक है, चलिए बाकी जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस रहेंगे वो मैं आपको जल्द से जल्द करा दूंगी, जिससे क्या है कि आपको एग्जाम में हेल्प मिले। जितना भी हो सके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को ज़रूर करिएगा। कोई भी एग्ज़ाम हो आपका, ऐसा नहीं कि सिर्फ मैं D. El. Ed के लिए बोल रही हूँ, कोई भी आपका एग्ज़ाम हो, अगर आप उस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो एक बार उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उठा करके ज़रूर देखिए, जिससे आपको क्वेश्चन का पैटर्न पता चलता है कि क्वेश्चन किस तरीके से पूछते हैं, किस स्तर तक वो आपसे पूछ सकते हैं। जैसे मैथ्स की बात रही तो मैथ्स में जैसे परसेंटेज का टॉपिक है या आपका लाभ हानि टॉपिक है, कोई भी टॉपिक है, उससे क्वेश्चन इजी से इजी भी बन सकता है, टफ से टफ भी बन सकता है। तो आपको अपनी परीक्षा के अनुसार उसका स्तर देखना होगा कि किस स्तर तक के प्रश्न आपसे पूछे जा रहे हैं और किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ये चीज़ पता होना ज़रूरी है। इसलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को ज़रूर देखिएगा। और अगर किसी को नोट्स परचेज़ करने हो अपने फ़र्स्ट सेमेस्टर के या थर्ड सेमेस्टर के, तो वो लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आपको जानकारी मिल जाएगी कि आपको किस प्रकार से नोट्स मिलेंगे। ठीक है, सभी सब्जेक्ट के नोट्स अवेलेबल हैं और हैंड रिटन नोट्स जो हैं वो आपको मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए तो मिलेंगे फिर आपकी नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching and please like, share and subscribe my channel. Bye bye, take care.